नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्टडी के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में स्वागत है। आज की क्लास का हमारा टॉपिक होने वाला है सोयाबीन की खेती। तो सोयाबीन की खेती से संबंधित जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन्हीं के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, जो सभी एग्जामों की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है आज की। तो आज की क्लास में जो एक क्वेश्चन बनता है उससे इर्द गिर्द जो भी क्वेश्चन पुटअप हुए हैं एग्जाम में उन्हीं के बारे में भी डिस्कशन करेंगे। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए आज की क्लास शुरू करते हैं। यदि आज की क्लास आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आज की क्लास का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से सोयाबीन का उत्पत्ति स्थल है नेपाल, भारत, चीन या फिर अफ्रीका। तो जो सोयाबीन का उत्पत्ति स्थल माना जाता है वो माना जाता है चीन को। तो सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। सोयाबीन का उत्पत्ति स्थल किस देश को माना जाता है? चीन को माना जाता है। ये क्वेश्चन जेट में और एजी सुपरवाइजर में दो बार रिपीट हुआ हुआ क्वेश्चन है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सोयाबीन का उत्पत्ति स्थल है तो उसका चीन राइट आंसर होने वाला है। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से विश्व में वानस्पतिक तेल के स्रोत में प्रथम स्थान किस तिलहन फसल का है? यानी जो वानस्पतिक तेल बनाया जाता है उसमें प्रथम स्थान कौन सी तिलहनी फसल का है विश्व में? तो मूंगफली, तारामीरा, अरंडी या फिर सोयाबीन। तो जो विश्व में वनस्पति तेल में प्रथम स्थान रखता है वो रखता है सोयाबीन। सोयाबीन प्रथम स्थान रखता है। तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। विश्व में जो तेल के स्रोत में प्रथम स्थान रखता है वनस्पति तेल के, वो रखता है सोयाबीन प्रथम स्थान रखता है। तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। अब बात करते हैं सोयाबीन के बोटनिकल नेम के बारे में। तो सोयाबीन का बोटनिकल नेम क्या है? ग्लाइसिन, ग्लाइसिन मैक्स। सोयाबीन का बोटनिकल नेम है ग्लाइसिन मैक्स। सोयाबीन दलहनी, दलहनी और तिलहनी दोनों प्रकार की फसल है, यानी सोयाबीन की दाल भी बनाई जाती है तो सोयाबीन से तेल भी प्राप्त किया जाता है। तो सोयाबीन की फसल दलहनी और तिलहनी दोनों श्रेणी की फसल है। अब बात करते हैं सोयाबीन का कुल क्या है। तो सोयाबीन लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है। सोयाबीन लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है। उत्पत्ति स्थल की बात करें, उत्पत्ति स्थल है चीन देश।
सोयाबीन का बॉटनिकल नेम क्या है? तो सोयाबीन का बॉटनिकल नेम है ग्लाइसिन मैक्स। इसके अलावा यदि सोयाबीन की फसल की बात करें तो सोयाबीन से दाल भी बनाई जाती है और तेल भी प्राप्त किया जाता है। तो सोयाबीन की फसल दलहनी और तिलहनी दोनों प्रकार की फसल है। सोयाबीन के कुल की बात करें तो सोयाबीन लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है। सोयाबीन किस कुल का पौधा है? सोयाबीन लेग्यूमिनेसी कुल का पौधा है। उत्पत्ति स्थल की बात करें तो सोयाबीन का उत्पत्ति स्थल माना जाता है चीन देश को। उत्पत्ति स्थल किस देश को माना जाता है? चीन देश को माना जाता है। इसके अलावा सोयाबीन के अन्य नाम, यानी सोयाबीन को अन्य किस नाम से जाना जाता है? एक तो जाना जाता है पीला सोना, पीला सोना, आश्चर्य फसल, आश्चर्य फसल, आश्चर्य फसल, wonder crop, wonder crop, wonder crop, यानी सोयाबीन को आश्चर्य फसल, पीला सोना या वंडर क्रॉप के नाम से जाना जाता है। सोयाबीन का विश्व में उत्पादन सर्वाधिक किस देश में होता है? तो वो यूएसए में होता है। सोयाबीन का सर्वाधिक उत्पादन यूएसए में होता है। अब बात करते हैं यदि उत्पादन की, उत्पादन की बात करें तो उत्पादन में विश्व में, फिर बात करते हैं भारत में और फिर बात करते हैं राजस्थान में। तो विश्व में प्रथम स्थान यूएसए का है। सोयाबीन उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान किस देश का है? यूएसए का है। इसके अलावा यदि भारत की बात करें तो भारत में प्रथम स्थान एमपी, यूपी, एमपी, यूपी और महाराष्ट्र में सर्वाधिक उत्पादन होता है सोयाबीन का। और यदि राजस्थान की बात करें तो राजस्थान सोयाबीन उत्पादन में तीसरे स्थान पर है। कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर है सोयाबीन राजस्थान, सोयाबीन उत्पादन में राजस्थान का तीसरा स्थान है। तो विश्व में सर्वाधिक सोयाबीन कहाँ पर उत्पादित होती है? यूएसए में। जबकि भारत की बात करें तो एमपी, यूपी, महाराष्ट्र में। जबकि राजस्थान का भारत में सोयाबीन उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो राजस्थान का स्थान है तीसरा स्थान राजस्थान का है। कौन सा स्थान है? राजस्थान का सोयाबीन उत्पादन में तीसरा स्थान है। इसके अलावा यदि सोयाबीन की जो फली की बात करें तो सोयाबीन की जो फली होती है उसको किस नाम से जाना जाता है? इसे जाना जाता है पोड के नाम से। किसके नाम से जाना जाता है? सोयाबीन की फली को पोड के नाम से जाना जाता है। और यदि राजस्थान में उत्पादन की बात करें तो राजस्थान में झालावाड़ जिला, झालावाड़ जिला सोयाबीन उत्पादन में प्रथम स्थान रखता है। विश्व में यूएसए, भारत में एमपी, यूपी, महाराष्ट्र, राजस्थान का भारत में सोयाबीन उत्पादन में तीसरा स्थान है और राजस्थान में सोयाबीन उत्पादन में अग्रणी जिला झालावाड़ जिला है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सोयाबीन उत्पादन में राजस्थान का अग्रणी जिला कौन सा है? झालावाड़, सीकर, जयपुर या फिर बीकानेर। तो प्रथम स्थान किसका है? प्रथम स्थान है झालावाड़ का। तो ए इसका राइट आंसर होने वाला है। जबकि विश्व में प्रथम स्थान कौन से देश का है? यूएसए का है। और यदि भारत की बात करें तो भारत में है यूपी, एमपी और महाराष्ट्र सोयाबीन उत्पादन में प्रथम स्थान है। इसके अलावा राजस्थान की बात करें तो राजस्थान का तीसरा स्थान है भारत में सोयाबीन उत्पादन में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सोयाबीन की फली कहलाती है गाइट्रोजन, नोडुलिन, पीला सोना या फिर पोड। तो सोयाबीन की जो फली होती है वो कहलाती है पोड। सोयाबीन की फली पोड कहलाती है। तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। सोयाबीन की फली पोड कहलाती है। बात करें फली की तो फली तो पोड कहलाती है। इसके अलावा विषैला तत्व, विषैला तत्व सोयाबीन में विषैला तत्व कौन सा पाया जाता है? गाइट्रोजन पाया जाता है। सोयाबीन में पाया जाने वाला विषैला तत्व गाइट्रोजन पाया जाता है। और जो भंडारण वाला तत्व पाया जाता है सोयाबीन में वो कौन सा पाया जाता है? वो पाया जाता है नोडुलिन। और जो दाल में दुर्गंध आती है, सोयाबीन की दाल में दुर्गंध आती है, वो किस एंजाइम के कारण आती है? वो आती है लेपोक्सीडेज। लेपोक्सीडेज एंजाइम के कारण सोयाबीन में दुर्गंध आती है। तो ये चारों ही क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो सोयाबीन की फली होती है वो क्या कहलाती है? पोड कहलाती है। क्या कहलाती है सोयाबीन की फली? पोड कहलाती है। इसके अलावा सोयाबीन में पाया जाने वाला विषैला तत्व कौन सा है? गाइट्रोजन सोयाबीन में पाया जाने वाला विषैला तत्व है। सोयाबीन में भंडारण वाला तत्व कौन सा है? नोडुलिन भंडारण वाला तत्व है। सोयाबीन में दुर्गंध किसके कारण आती है? लेपोक्सीडेज एंजाइम के कारण सोयाबीन की दाल में दुर्गंध आती है। अब बात करते हैं सोयाबीन की फसल के बारे में तो सोयाबीन शीतरी फसल है। इसके अलावा खरीफ ऋतु में बुआई की जाती है और S D P S D B पौधा है। इसके अलावा परागण की बात करें तो सोयाबीन स्वपरागित फसल है। सोयाबीन स्वपरागित फसल है। ये क्वेश्चन दो तीन बार पुटअप हुआ है कि सोयाबीन की फसल है स्वपरागित परपरागित दोनों या कोई नहीं, तो स्वपरागित फसल है सोयाबीन की फसल और एसडीपी है। एसडीपी यानी शॉर्ट डे प्लांट, ये क्वेश्चन भी पूछा हुआ है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सोयाबीन के दानों में प्रोटीन की मात्रा कितनी प्रतिशत पाई जाती है? 20 प्रतिशत, चालीस से बयालीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत या फिर तीस से पैंतीस प्रतिशत। तो सोयाबीन की दानों में प्रोटीन की मात्रा की बात करें तो प्रोटीन की मात्रा तो पाई जाती है चालीस से बयालीस प्रतिशत, जबकि तेल की मात्रा पाई जाती है बीस प्रतिशत। ये दोनों ही क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। तीन बार तो जेट में पूछा हुआ है और दो बार एजी सुपरवाइजर में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि सोयाबीन में प्रोटीन की मात्रा कितनी पाई जाती है? चालीस से बयालीस परसेंट। तेल की मात्रा कितनी पाई जाती है? बीस परसेंट। इस क्वेश्चन का बी राइट आंसर होने वाला है। सोयाबीन में प्रोटीन की मात्रा चालीस से बयालीस परसेंट पाई जाती है। इन दोनों ही क्वेश्चनों में स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि प्रोटीन की मात्रा 40 परसेंट है या फिर 20 परसेंट या फिर तेल की मात्रा 40 परसेंट से बयालीस परसेंट या फिर 20 परसेंट। तो प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है सोयाबीन की फसल में 40 परसेंट, जबकि तेल की मात्रा पाई जाती है वो कितनी पाई जाती है? 20 प्रतिशत तेल की मात्रा पाई जाती है सोयाबीन की दानों में। अब बात करें अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सोयाबीन की प्रति हेक्टेयर कितनी उपज, कितनी बीज दर होती है? निम्न में से सोयाबीन की प्रति हेक्टेयर कितनी बीज दर होती है? 40 से 55 किलो प्रति हेक्टेयर, 100 से 120 किलो प्रति हेक्टेयर, 15 से 20 किलो प्रति हेक्टेयर या फिर 70 से 80 किलो प्रति हेक्टेयर। तो जो सोयाबीन की बीज दर की बात करें, सोयाबीन की प्रति हेक्टेयर बीज दर कितनी होती है? तो सोयाबीन की प्रति हेक्टेयर बीज दर कितनी होती है? सोयाबीन की प्रति हेक्टेयर बुआई की जाती है 70 से पिचहत्तर या फिर सत्तर से अस्सी के जी प्रति हेक्टेयर बीज दर रखी जाती है बुआई के समय। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है? डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। सोयाबीन की जो बीज दर रखी जाती है वो रखी जाती है सत्तर से अस्सी के जी प्रति हेक्टेयर पाई रखी जाती है। सोयाबीन में जो बीज दर रखी जाती है सत्तर से अस्सी, आर इंटू पी की बात करें, लाइन से लाइन और पौधे से पौधे की दूरी रखी जाती है वो रखी जाती है तीस, पैंतालीस, पंद्रह, बीस सेंटीमीटर रखी जाती है। एक हेक्टेयर में सोयाबीन के पौधे लगाए जाते हैं कितने? तीन लाख पौधे लगाए जाते हैं। यदि बुआई की बात करें तो जून जुलाई में बुआई की जाती है। सोयाबीन की बुआई जून जुलाई में की जाती है। खरीफ ऋतु की फसल है और एसडीपी पौधा है। तो क्वेश्चन बन सकता है कि सोयाबीन के एक हेक्टेयर में लगभग कितने पौधे लगाए जाते हैं, तो उसका राइट आंसर होने वाला है तीन लाख पौधे लगाए जाते हैं। सोयाबीन की बुआई किस माह में की जाती है? जून जुलाई में की जाती है। सोयाबीन किस ऋतु का पौधा है? खरीफ ऋतु का। सोयाबीन एस किस किस प्रकार का पौधा है, कि दिवस प्रभावी है या लॉन्ग डे प्लांट है या एसडीपी प्लांट है, तो एसडीपी उस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। एक बार इन जो पौधों की संख्या है, सॉरी, अब बात करते हैं हम सोयाबीन में जो दाल में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है। तो प्रोटीन कौन सी पाई जाती है? ग्लूटीन प्रोटीन पाई जाती है, ग्लूबिन, ग्लूबिन प्रोटीन पाई जाती है। प्रोटीन में अधिक मात्रा में पाए जाने वाले एमी एमिनो अम्लों की बात करें तो प्रोटीन में एक तो लाइसिन एमिनो अम्ल पाया जाता है और एक पाया जाता है ट्रिप्टोफैन एमिनो अम्ल पाया जाता है। लाइसिन की मात्रा पाई जाती है छह पॉइंट पाँच, जबकि ट्रिप्टोफैन की एट पॉइंट पाँच प्रतिशत मात्रा पाई जाती है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। निम्न में से सोयाबीन के प्रति हेक्टेयर कितने पौधे लगाए जाते हैं? एक लाख छियासठ हजार, एक लाख पचास हजार, तीन लाख या फिर छियासठ हजार। तो जो सोयाबीन के एक हेक्टेयर में कितने पौधे लगाए जाते हैं? वो लगाए जाते हैं तीन लाख पौधे सोयाबीन।
सोयाबीन में एक हेक्टेयर में कितने पौधे लगाए जाते हैं? तीन लाख लगाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का सी राइट आंसर होने वाला है। जबकि बाजरे की फसल में जो पौधे लगाए जाते हैं वो लगाए जाते हैं एक लाख छियासठ हजार। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि बाजरे के एक हेक्टेयर में कितने पौधे लगाए जाते हैं? एक लाख छियासठ हजार। ज्वार की फसल में एक हेक्टेयर में कितने पौधे लगाए जाते हैं? डेढ़ लाख। ज्वार की फसल में एक हेक्टेयर में कितने पौधे लगाए जाते हैं? डेढ़ लाख। जबकि मक्का की फसल में, मक्का की फसल में जो पौधे की संख्या होती है वो छियासठ हजार होती है। तो ये चारों ही क्वेश्चन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं कि सोया सॉरी कि बाजरा की यदि बुआई की गई है एक हेक्टेयर में तो उसमें लगभग कितने पौधे लगाए जाएंगे? एक लाख छियासठ हजार। यदि ज्वार की खेती की गई है एक हेक्टेयर में तो पौधों की संख्या कितनी लगाई जाएगी? डेढ़ लाख। यदि सोयाबीन की एक हेक्टेयर में बुआई की गई है तो कितने पौधों की संख्या होगी? तीन लाख। और यदि मक्का की खेती की जा रही है एक हेक्टेयर में तो पौधों की संख्या होगी छियासठ हजार। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है सी कि सोयाबीन के प्रति हेक्टेयर कितने पौधे लगाए जाते हैं? तीन लाख पौधे लगाए जाते हैं। तो सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सोयाबीन की किस किस्म में फलियां तड़कने की समस्या अधिक है? टी उनचास, टी वन, गौरव या फिर मोनेटो। तो सोयाबीन की ऐसी कौन सी किस्म है जिसमें फलियां तड़कने की सॉरी फलियां तड़कने की समस्या अधिक है? तो जो सोयाबीन की टी वन किस्म है उसमें फलियां तड़कने की समस्या सर्वाधिक है। फलियां तड़कने की समस्या किसमें है? टी वन किस्म में है। तो इस क्वेश्चन का बी राइट आंसर होने वाला है। सोयाबीन की टी वन किस्म में फलियां तड़कने की सर्वाधिक समस्या है। इसके अलावा यदि बात करें टी उनचास की, तो टी उनचास के दाने छोटे होते हैं, यानी छोटे दाने होते हैं और इसकी बीज दर रखी जाती है वो कितनी रखी जाती है? पचास से पचपन किलो प्रति हेक्टेयर बीज दर रखी जाती है। छोटे दानों वाली और किस्म कौन सी है? टी उनचास है, जिसकी प्रति हेक्टेयर बीज दर रखी जाती है पचास किलो। जबकि फलियां तड़कने की समस्या किसमें है? टी वन किस्म में है फलियां तड़कने की समस्या। अब बात करते हैं गौरव और मोनेट।
गौरव और दो मोनेटो, ये दो किस्म है। ये दोनों ही पीले दानों वाली किस्म है, पीले दानों वाली किस्म है और बोनी किस्म है। तो सोयाबीन की जो गौरव और मोनेट किस्म है, ये दोनों ही पीले दानों वाली बोनी किस्म है। इसके अलावा यदि अन्य किस्मों के बारे में बात करें तो अन्य किस्म है पी के चार सौ बहत्तर, जे एस पिचानवे साठ, इसके अलावा है आर के एस तीन सौ पैंतीस, इसके अलावा है एन आर सी बारह, इसके अलावा है पंजाब फर्स्ट, इसके अलावा है अंकुर। कौन सी है? इसके अलावा है अंकुर। इसके अलावा यदि बात करें तो इसके अलावा है दुर्गा, इसके अलावा है शिलाजीत, शिलाजीत, इसके अलावा है, इसके अलावा जेबी, जेबी तीन सौ पैंतीस। इसके अलावा यदि बात करें तो इसके अलावा है, इसके अलावा है एनआरसी, एनआरसी तीन सौ इकहत्तर। इसके अलावा यदि बात करें तो अहिल्या, इसके अलावा है जो यूएसए से आयातित किस्में हैं उनकी बात करें तो एक तो है केंट, एक है ब्रॉग, एक है ली, एक है ब्लैक हर्ट और एक है क्लार्क तिरसठ। तो सोयाबीन की यूएसए से आयातित किस्में कौन कौन सी है? केंट, ब्रॉग, ली, ब्लैक हर्ट और क्लार्क तिरसठ। ये सोयाबीन की यूएसए से आयातित संकर विदेशी किस्में हैं। अब बात करते हैं सोयाबीन अनुसंधान संस्थान। सोयाबीन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? सोयाबीन अनुसंधान संस्थान, तो सोयाबीन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? सोयाबीन अनुसंधान संस्थान है कहाँ पर है? सोयाबीन अनुसंधान संस्थान है इंदौर।
इंदौर एमपी में। सोयाबीन अनुसंधान संस्थान इंदौर एमपी में स्थित है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। तो अगला क्वेश्चन क्या है? निम्न में से सोयाबीन की पीले दानों की बोनी किस्म कौन सी है? ऐसी कौन सी किस्म है सोयाबीन की जिसके दानों का रंग तो पीला होता है और बोनी किस्म है? गौरव, मोनेट, दोनों या फिर केंट। तो जो सोयाबीन की गौरव और मोनेट किस्म है उनके दानों का रंग पीला और बोनी किस्म है। तो सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। सोयाबीन की गौरव और मोनेट किस्म में पीले दानों वाली बोनी किस्म है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सोयाबीन की यूएसए से यूएसए से आयातित किस्म कौन सी है? कैंट। कैंट की बात करें तो ये भी यूएसए से आयातित विदेशी किस्म है। इसके अलावा क्लार्क की बात करें तो ये भी यूएसए से आयातित विदेशी किस्म है। इसके अलावा लेक हर्ट, ये भी यूएसए से आयातित किस्म है। तो डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर आने वाला है। यूएसए से आयातित किस्म कौन कौन सी है? एक तो है कैंट, कौन सी है? एक तो है कैंट, एक है ब्रोगली, इसके अलावा है ब्लैक हार्ट, इसके अलावा है क्लॉक तिरसठ, इसके अलावा है, इसके अलावा यूएसए से आयातित किस्म कौन सी है? इसके अलावा यूएसए से आयातित किस्म कौन सी है? ली। कौन सी किस्म है? ली किस्म यूएसए से आयातित किस्म है। तो इस क्वेश्चन का डी राइट आंसर होने वाला है। कैंट, क्लार्क और ब्लैक हार्ट ये तीनों ही किस्म सोयाबीन की यूएसए से आयातित संकर किस्में है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से सोयाबीन में कौन से खरपतवारनाशी का प्रयोग किया जाता है? यदि सोयाबीन की फसल में खरपतवार है, खरपतवार है तो उनके रोकथाम हेतु कौन सा हर्बिसाइड उपयोग किया जाता है? एलाक्लोर, बेसालिन, दोनों या फिर सीमाजीन। तो सोयाबीन की फसल में, सोयाबीन की फसल में एलाक्लोर और बेसालिन दोनों ही खरपतवारनाशी या हर्बिसाइड का प्रयोग किया जाता है। तो सी इसका राइट आंसर होने वाला है। अब बात करते हैं कि एलाक्लोर का उपयोग कब किया जाता है। तो एलाक्लोर का उपयोग कब किया जाता है? एलाक्लोर को लासो के नाम से जाना जाता है। इसे इसका अंकुरण पूर्व प्रयोग किया जाता है, अंकुरण से पहले प्रयोग किया जाता है। कितना किया जाता है? एक से डेढ़ के जी प्रति हेक्टेयर अंकुरण से पूर्व प्रयोग किया जाता है। कौन से हर्बिसाइड का? एलाक्लोर, जिसका व्यापारिक नाम लासो है। इसका सोयाबीन की फसल में अंकुरण से पहले प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा बात करें फ्लूक्लोरोलिन, फ्लूक्लोरेलिन जिसे बेसालिन के नाम से जाना जाता है, बेसालिन व्यापारिक नाम है। इसका प्रयोग कब किया जाता है? बुआई के, बुआई से, बुआई के दो से दस दिन पहले, यानी पीपीआई शाकनाशी है। इसका एक किलो प्रति हेक्टेयर के हिसाब से प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन है कि सोयाबीन का प्रमुख रोग कौन सा है? खेरा, पीलिया, चारकोल रोट या फिर ब्राउनिंग। तो सोयाबीन का जो प्रमुख रोग है वो कौन सा है? पीलिया रोग सोयाबीन का प्रमुख रोग है। तो इसका बी राइट आंसर होने वाला है। सोयाबीन का प्रमुख रोग कौन सा है? पीलिया है। अब पीलिया रोग की बात करें तो सोयाबीन का रोग है, सोयाबीन की फसल में होता है पीलिया रोग। किसकी कमी से होता है? एक तो होता है फेरस की कमी से और एक होता है जिंक। इन दोनों की कमी से सोयाबीन की फसल में पीलिया रोग होता है। इसके उपचार की बात करते हैं। पीलिया रोग के उपचार हेतु एफ ई एस ओ फोर का जीरो पॉइंट पाँच प्रतिशत का छिड़काव किया जाता है। यदि सोयाबीन की फसल में पीलिया रोग हो गया तो इसके नियंत्रण हेतु सोयाबीन की फसल में एफ ई एस ओ फोर का जीरो पॉइंट पाँच परसेंट का छिड़काव किया जाता है। तो पीलिया रोग किस पोषक तत्वों की कमी से होता है? जिंक और फेरस दोनों ही पोषक तत्वों की कमी से सोयाबीन की फसल में पीलिया विकार होता है। अगला क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन क्या है? निम्न में से सोयाबीन की प्रति हेक्टेयर कितनी उपज प्राप्त होती है? यदि सोयाबीन की एक हेक्टेयर में बुआई की गई है तो उससे उपज कितनी प्राप्त होती है? दस से पंद्रह क्विंटल प्रति हेक्टेयर, पंद्रह से बीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर, बीस से पच्चीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर या फिर पच्चीस से तीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर। तो सोयाबीन किसकी? सोयाबीन की एक हेक्टेयर में बुआई की गई है, एक हेक्टेयर में बुआई की गई है तो उपज प्राप्त होती है 25 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज प्राप्त होती है। उपज प्राप्त होती है सिंचित क्षेत्रों में। और यदि असिंचित क्षेत्रों की बात करें तो 15 से 18 क्विंटल प्रति हेक्टेयर असिंचित क्षेत्रों में उपज प्राप्त होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर को क्या होने वाला है? डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होने वाला है। सोयाबीन की यदि एक हेक्टेयर में बुआई की गई है जहां पर पानी की व्यवस्था हो तो वहां पर उपज प्राप्त होती है 25 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर सोयाबीन की उपज प्राप्त होती है। तो सोयाबीन से संबंधित इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे, उन सभी के बारे में आज की क्लास में डिस्कशन किया गया है। अब एक बार पुनः से मेन मेन जो टॉपिक है, मेन मेन क्वेश्चन बनते हैं, उनके बारे में रिवाइज करते हैं। तो एक तो क्वेश्चन बनता है उत्पत्ति स्थल, तो सोयाबीन का उत्पत्ति स्थल क्या है? चीन। इसके अलावा बनता है सोयाबीन के अन्य नाम, तो इसे पीला सोना और आश्चर्य फसल के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा सोयाबीन की फली, तो सोयाबीन की फली क्या कहलाती है? पॉड कहलाती है। सोयाबीन की फली पॉड कहलाती है। सोयाबीन का पुष्पक्रम, पुष्पक्रम रेशमी कहलाता है। सोयाबीन का पुष्पक्रम क्या कहलाता है? रेशीम कहलाता है। इसके अलावा सोयाबीन दलहन और तिलहन दोनों प्रकार की फसल है। विषैला तत्व, तो सोयाबीन में गाइट्रोजन विषैला तत्व पाया जाता है। भंडारण वाला तत्व की बात करें तो नोडुलिन भंडारण वाला तत्व पाया जाता है। दुर्गंध की बात करें तो लेपोक्सीडेज एंजाइम के कारण सोयाबीन की फसल में दाल में दुर्गंध आती है। इसके अलावा प्रोटीन, प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है 40 से 42 प्रतिशत और तेल पाया जाता है 20 प्रतिशत। सोयाबीन अनुसंधान संस्थान, सोया अनुसंधान संस्थान इंदौर एमपी में स्थित है। इसके अलावा बीज दर 70 से 80 केजी प्रति हेक्टेयर बीज दर रखी जाती है। इसके अलावा जून जुलाई में बुआई, की जाती है। खरीफ की फसल है और एसडीपी पौधा है। अब बात करते हैं पौधों की संख्या, तो सोयाबीन एक हेक्टेयर में तीन लाख पौधे। बाजरा की बात करें तो बाजरा में एक लाख छियासठ हज़ार पौधे। इसके अलावा ज्वार की बात करें तो ज्वार में एक लाख पचास हज़ार पौधे प्रति हेक्टेयर। और मक्का की बात करें तो मक्का में छियासठ हज़ार प्रति हेक्टेयर पौधों की संख्या होती है। तो ये चारों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। इसके अलावा यदि बात करें तो उपज की, तो 25 से 30 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज प्राप्त होती है। इसके अलावा किस्मों की बात करें, एक तो है टी उनचास जो बोनी किस्म है और पीले दानों वाली किस्म है। एक है टी वन जो कि फलियां तड़कने की समस्या है। एक है गौरव और मोनेट, ये पीले दानों वाली बोनी किस्म है। इसके अलावा यदि अन्य किस्मों की बात करें तो अन्य किस्म है यूएसए से आयातित किस्म। तो यूएसए से आयातित किस्म है एक तो ली, एक है ब्रॉग, इसके अलावा है केंट और इसके अलावा है क्लॉर्क तिरसठ, एक है ब्लैक हर्ट। ये किस्में यूएसए से आयातित सोयाबीन की किस्में हैं। प्रमुख रोग पीलिया रोग है, किसके कारण होता है? फेरस और जिंक के कारण। एफ ई एस ओ फोर का जीरो पॉइंट पाँच परसेंट के हिसाब से स्प्रे किया जाता है। तो इन सभी क्वेश्चन जो क्वेश्चन बनते थे सोयाबीन से संबंधित इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट उनके बारे में पुनः से रिवाइज किया गया। ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज की क्लास आपकी हर एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। अगर आज की क्लास आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज की क्लास में बस इतना ही। Thank you.